नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय मित्र और साथियों और दर्शकों, आज बात करने आया हूं आपके साथ shukra ka rashi parivartan. शुक्र 2 अक्टूबर 2021 वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे, यानी 2 अक्टूबर 2021 शनिवार के दिन शुक्र अपना राशि परिवर्तन करेंगे। शुक्र स्वराशि तुला में संचरण कर रहे हैं, 2 अक्टूबर से वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे और वृश्चिक राशि में पहले से केतु का संचरण है, तो वृश्चिक राशि में शुक्र और केतु का संचरण 12 राशियों पर क्या प्रभाव डालेगा, इस विषय पर बात करूंगा। ये राशिफल आपके नाम राशि, आपके चंद्र राशि पर आधारित है और मात्र मैंने शुक्र को ध्यान में रखकर इस राशिफल को लिखा है और वही मैं बोल रहा हूं। शुक्र धन, सुख, संपत्ति, जायदाद, भौतिक सुख साधन, विलासिता, वैभव, आर्थिक उन्नति, आपसी प्यार मोहब्बत, कॉस्मेटिक, फिल्म इंडस्ट्री, पत्रकारिता, media, entertainment, craft, hotel, restaurant, jewellery, जो इस तरह के काम है जो मानव जीवन से संबंध ज्यादा रखते हैं, उन पर बहुत ज्यादा प्रभाव डालता है। जातक की जन्मकुंडली में निजगत कर्मों की वजह से यदि शुक्र अनुकूल नहीं है तो उसका विकास रुक जाएगा। शुक्र भोग विलासिता का नैसर्गिक देवता माना गया है। अनुकूल नहीं होने पर कितने भी साधन हो व्यक्ति उसका उपभोग नहीं कर पाएगा। पुनः याद दिला रहा हूं, 2 अक्टूबर 2021 शनिवार के दिन प्रातः नौ बजकर छियालीस मिनट पर स्वराशि तुला से निकलकर वृश्चिक राशि में मार्गी और उदय अवस्था में प्रवेश करेंगे शुक्र। और शुक्र यहाँ 28 दिन रहेंगे, यानी 30 अक्टूबर तक संचरण करेंगे वृश्चिक राशि में। 12 राशियों पर क्या प्रभाव, बिना समय ले आपको मैं राशिफल की बात कर रहा हूं। पुनः याद रखिए, राशिफल आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है। मेष राशि वालों के लिए शुक्र द्वितीय और सप्तमेश होकर, दूसरे और सप्तम भाव का स्वामी होकर अष्टम भाव वृश्चिक राशि में केतु के साथ संचरण कर रहा है। मेष राशि वालों के लिए शुक्र और केतु की अष्टम भाव में युति इस बात का संकेत है कि इस समय विशेष रूप से पारिवारिक उठापटक के प्रति सावधान रहना पड़ेगा। इस समय नए रिश्तों को लेकर सचेत रहना होगा। मनुष्य के लिए किसी चीज का लोभ हमेशा उसके लिए परेशानी का कारण रहा है। अष्टम भाव में शुक्र और केतु का संचरण लोभ से समस्याओं का कारण बनेगा, इस बात का संकेत दे रहा है। सावधानी बरते। आपके प्रतिद्वंदी कोई नया बखेड़ा खड़ा कर सकते हैं। साथ ही कोई बड़ा फैसला लेते समय किसी विशेषज्ञ या बड़ों की सलाह नहीं ली तो परेशानी आ सकती। कानून के दायरे में रह के कार्य करें, गैर कानूनी कार्य मुसीबत में डाल सकते हैं। यदि आप नौकरी में हैं तो ये संयम से चलने का समय है। कार्यक्षेत्र में तनाव के योग है। साथियों से व्यर्थ का टकराव मानसिक परेशानी बढ़ाएगा। इस गोचर के दौरान आपको अपने जीवन साथी और संतान पक्ष से संबंध बेहतर करने की जरूरत है और जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर भी सावधानी अपेक्षित है।
स्वयं अपने स्वास्थ्य के प्रति भी आपको सावधान रहना पड़ेगा, विशेष रूप से पेट, वायु विकार, गैस और अपच जैसी बातों में लापरवाही नहीं बरतें। लेकिन एक बात जरूर मैं देख रहा हूं कि इन संपूर्ण परेशानियों के बावजूद भी, उठापटक के बावजूद भी कहीं न कहीं आवश्यकताओं की पूर्ति होगी और धन की प्राप्ति जरूर होगी। क्या करें? मेष राशि वालों, एक जटा वाला नारियल, उस पर लाल वस्त्र लपेट कर मौली से उसको लपेट दीजिए, मौली लपेट दीजिए 8 बार, और अपने आप के ऊपर से 7 बार एंटी क्लॉकवाइज उसार करके किसी सरोवर या पवित्र नदी में प्रवाह कर दीजिए लगातार 7 दिन, यानी 1 अक्टूबर से लेकर 7 दिन इस नारियल को प्रवाह करना है, कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि का स्वामी है शुक्र, और शुक्र लग्नेश और षष्ठेश होकर लगन भाव का स्वामी और छठे भाव का स्वामी होकर सप्तम भाव वृश्चिक राशि में केतु के साथ संचरण कर रहा है। वृषभ राशि वालों के लिए शुक्र और केतु के सप्तम भाव में ये हुई थी, इस बात का संकेत दे रही कि व्यावसायिक दृष्टिकोण से ये समय साझेदारी के मामले में सफलता का संकेत दे रहा है। लाभ मिलेगा, धन की प्राप्ति होगी, जीवन साथी के कैरियर संबंधी मसले सुलझेंगे और नौकरी में उन्नति का अवसर प्राप्त होगा, परंतु कानूनी समस्याओं को लेकर विशेष सावधान रहना पड़ेगा। ये राशि पर इस बात का संकेत है कि दाम्पत्य सुखों में वृद्धि होगी, घर में कोई मांगलिक कार्य संपर्क हो सक संपन्न हो सकता है, परंतु व्यक्तिगत जीवन में सामाजिक और वैवाहिक मर्यादाओं का उल्लंघन तकलीफ दे सकता है। अनैतिक संबंधों से दूर रहे। स्वास्थ्य के मोर्चे पर इस समय अनुकूल है, परंतु शारीरिक रूप से कमजोरी अनुभव कर सकते हैं, इसलिए उचित खान पान का ध्यान रखना बहुत जरूरी और दैनिक दिनचर्या नियमित रखें। क्या करें? लगातार 7 दिन, 1 अक्टूबर से लेकर 7 अक्टूबर तक हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म नियम स्नान उपरांत भगवान सूर्य को जल देने के बाद भगवान शिव के शिवलिंग पर मोगरे की पुष्प अर्पित करना बहुत कल्याणकारी रहेगा। ये आप उपाय कर लीजिएगा वृषभ राशि वालों, आपके लिए ठीक रहेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए शुक्र द्वादशेश और पंचमेश होगा, यानी 12वें भाव और 5वें भाव का स्वामी होकर छठे भाव वृश्चिक राशि में केतु के साथ संचरण कर रहे। छठे भाव में शुक्र केतु की यही युति का जो संचरण है आर्थिक सुदृढ़ता का अच्छा संकेत मिल रहा है। कामकाज, व्यवसाय, नौकरी के क्षेत्र में संतुलन बनेगा। पत्रकारिता, मनोरंजन का क्षेत्र, टूरिज्म का क्षेत्र, ट्रांसपोर्ट का क्षेत्र में आपको लाभ मिलेगा। आपके इस गोचर की वजह से विभागीय परीक्षा, प्रतियोगी परीक्षा के क्षेत्र में मेहनत का अच्छा फल मिलेगा और आसपास की मनोनुकूल व्यवसाय की यात्राओं का योग और यात्राओं में लाभ भी है। विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। जमीन जायदाद खरीदने और बेचने के मामले में कानूनी दांव पेच की लापरवाही नहीं बरते। यदि आप नौकरी में हैं तो इस समय नौकरी का परिवर्तन नहीं करें, क्योंकि ऐसा करना आपके लिए शुभ नहीं दिखाई दे रहा है। जीवन साथी अपने के साथ अपने विचारों को एक दूसरे शेयर नहीं करने की वजह से आपसी दूरियां बढ़ेगी। जीवन साथी के साथ ट्रांसपेरेंट रहना बहुत जरूरी है और विचारों का शेयरिंग बहुत जरूरी है। और विचारों की शेयरिंग नहीं होने के कारण दाम्पत्य संबंध में दूरियां बढ़ने से मानसिक परेशानी का संकेत नजर आ रहा है। शुक्र और केतु का संचरण इस बात का संकेत है कि इस समय विवेक का प्रयोग बहुत जरूरी है। संयम और धैर्य और विवेक से निर्णय लीजिए, बिना सो, सोचे समझे प्रतिक्रिया नहीं दे। सफलता के लिए बेहतर परफॉर्म करना बहुत जरूरी होगा। यदि परफॉर्म अच्छा नहीं हुआ तो लाभ हानि में परिवर्तन हो सकता है। क्या उपाय करें? श्रद्धानुसार हरी मूंग 600 ग्राम, 900 ग्राम या 1 किलो, जो आपकी श्रद्धा है, लगातार 7 दिन गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमूना बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए शुक्र एकादशेश और चतुर्थेश होकर पंचम भाव वृश्चिक राशि में केतु के साथ संचरण कर रहे हैं। लाभ भाव के स्वामी और सुख भाव के स्वामी होकर त्रिकोण में संचरण कर रहे हैं वृश्चिक राशि में। पंचम भाव में शुक्र केतु का ये युति, ये संचरण आर्थिक सुदृढ़ता का अच्छा संकेत दे रही। बहुत जरूरी इस समय मेहनत से जी नहीं चुराए, आलस्य और प्रमाद को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे, मनोबल कमजोर नहीं रखे, अपनी क्षमता और सामर्थ्य दिखाने का अवसर प्राप्त होगा। कार्य क्षेत्र में आप अपने लक्ष्य के प्रति अधिक महत्वाकांक्षी, साहसी और केंद्रित दिखाई देंगे। सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त करने में आप सफल होंगे, उनके प्रति आपका दृष्टिकोण अच्छा रहेगा। Cosmetic, communication, tourism, fashion, interior decoration, film industry, jewellery, dairy product के क्षेत्र में कार्यरत लोगों के लिए सफलता का अच्छा संकेत नजर आ रहा है। पारिवारिक जीवन में खुशहाली और समृद्धि आएगी, परंतु परिवार को एकजुट करने के लिए आपको प्रयत्न करना पड़ेगा। हाँ, विद्यार्थियों के लिए समय शिक्षा की दृष्टि अच्छा संकेत है। शिक्षा के में आ रही अनावश्यक बाधाओं और कष्ट से छुटकारा मिले। क्या उपाय करें? श्रद्धानुसार मिट्टी के पात्र में दूध भरकर अपने ऊपर से 7 बार उतार कर चुपचाप किसी कुत्ते को पिला दीजिएगा, हल्ला मत करिएगा। ये अद्भुत उपाय आपके लिए। नमूना में बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए शुक्र दसवें और तृतीय होकर चतुर्थ भाव वृश्चिक राशि केतु के साथ संचरण, दसम भाव का स्वामी और तीसरे भाव का स्वामी और चतुर्थ भाव यानी शुक्र भाव में वृश्चिक राशि केतु के साथ संचरण करेंगे। चतुर्थ भाव में शुक्र केतु का ये संचरण सिंह राशि वालों के लिए अच्छा संकेत है। धन प्राप्ति के प्रबल योग है, सुख और समृद्धि में वृद्धि होगी। ये समय भूमि भवन वाहन की प्राप्ति का प्रबल संकेत दे रहा है, परंतु क्रय विक्रय से संबंधित कोई भी निर्णय पारिवारिक रजामंदी से लेंगे तो अच्छा रहेगा। कार्य क्षेत्र में मनोनुकूल सफलता, काम के प्रति रुचि बढ़ेगी, व्यर्थ की चुनौतियों से पीछा छूटेगा, माता पिता के संबंधों में सुधार होगा। यदि आपका कोई पुश्तैनी व्यवसाय है, जो अपना दादा परदादा का व्यवसाय चलता आ रहा है, पिताजी जिस काम को करे उसमें आप कार्यरत हैं, सफलता का अच्छे योग नजर आ रहे हैं। यदि आप नौकरी हैं तो नौकरी वालों के लिए ये समय अच्छी कार्य सफलता का संकेत दे रहे हैं। अपनी महत्वाकांक्षाओं को खुद पर हावी नहीं होने दे, इस बात का ध्यान। महत्वाकांक्षा आपकी अपने ऊपर ज्यादा हावी नहीं हो। इस समय आपको अपनी अपेक्षाओं पर नियंत्रण रखकर अपने स्वभाव में बदलाव करने की भी जरूरत होगी। आपके स्वभाव में निराशा आपके व्यक्तिगत जीवन को प्रभावित करेगी, इसको हावी मत होने दीजिए। जीवन साथी से तालमेल बनाकर चलो, आपसी मनमुटाव से बचे, वार्तालाप से हर समस्या का समाधान ढूंढने की कोशिश जरूर करें। हाँ, एक बहुत जरूरी बात है जो मैं आपसे कहना चाहूंगा, पूंजी निवेश के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए निर्णय सोच समझ कर करना होगा। क्या उपाय करें? गाय, गरीब या जंगल में बंदर को गुड़ का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। चींटियों को शक्कर बुरा डालना भी आपके लिए लाभकारी रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए शुक्र नवमेश और द्वितीयेश होकर तीसरे भाव वृश्चिक राशि में केतु के साथ संचरण कर रहे हैं। तृतीय भाव में शुक्र के साथ ये युति संचरण भाव कन्या राशि वालों के लिए व्यवसाय की दृष्टिकोण से इस समय व्यापार में वृद्धि होगी, सहयोगियों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। व्यापारिक सौदों में बातचीत के द्वारा आपकी मनचाही डील और बेहतरीन परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। इस समय आप किसी भी संपत्ति या निवेश योजनाओं में अपने पैसे का निवेश करेंगे जिससे आपका भविष्य सुरक्षित होगा और आपको लाभ भी मिलेगा। नौकरी के लिए ये समय अच्छा संकेत दे रहा है। उच्च अधिकारियों के साथ संबंध अच्छे होंगे, लाभ मिलेगा, उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। आप अपनी कार्य कुशलता और अपनी कार्य क्षमता का भरपूर प्रयोग करेंगे जिससे आपको उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे और आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। आप नौकरी से जुड़े हुए हैं तो कार्यक्षेत्र खुद को स्थिर और संतुष्ट महसूस करेंगे। यदि आपका कार्यक्षेत्र होटल से संबंध रखता है तो शुक्रदेव आप पर विशेष मेहरबान होंगे। आप संगीत, कला, नाटक के क्षेत्र में संबंध रखते तो लाभ मिलेगा। उच्च शिक्षा में अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति का समय नजर आ रहा है। निजी जीवन में प्रसन्नता का संकेत नजर आ रहा है। लोग आपसे प्रभावित होंगे, आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा। नए दोस्तों के जीवन में आने का प्रबल संकेत भी है। क्या उपाय करें? गरीब और जरूरतमंद व्यक्ति को लगातार सात दिन शहद का दान दीजिए या लगातार प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सूर्य उदय से ठीक थोड़ा पहले पीपल की जड़ में जल अर्पित करना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि का स्वामी शुक्र है और तुला राशि वालों के लिए शुक्र अष्टमेश और लग्नेश होकर दूसरे भाव वृश्चिक राशि में केतु के साथ संचरण, दूसरे भाव में शुक्र केतु के साथ संचरण युति तुला राशि वालों के लिए भाग्य का अच्छा संकेत दे रही। भाग्य आपके पक्ष में करवट लेगा, आपकी कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, मनोबल अनुकूल रहेगा, व्यवसाय में अनुकूलता आएगी, किए गए प्रयास सार्थक होंगे, विघ्न बाधाओं से छुटकारा मिलेगा, कार्य कारोबारी संबंधों में सुधार होगा, नया पूंजी निवेश का अवसर मिलेगा और अतिरिक्त आय के साधनों की, की प्राप्ति से आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा। अप्रत्याशित अचानक धन लाभ और धन लाभ के स्रोतों में वृद्धि होगी। कर्जों से राहत मिलेगी। यदि बैंक से लोन लेने का प्रयास करो सफलता मिलेगी। कोर्ट कचहरी के मसलों में राहत मिलेगी, रुके हुए काम बनेंगे। आप एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का काम करते हैं, कॉस्मेटिक का काम करते हैं, एंटरटेनमेंट में, फूड में है, फिल्म इंडस्ट्री में है, होटल के क्षेत्र में, तो ये समय आपका अच्छा संकेत देगी। चाहे आप ये बिजनेस हो, चाहे आप इसमें काम करें। नौकरी वालों के लिए ये समय लाभ का संकेत नजर आ रहा है। पारिवारिक सदस्यों के साथ समय बिताने का अवसर मिलेगा। जो लोग अपने घर से दूर हैं उन्हें परिवार के साथ आने का मौका मिलेगा। हाँ, राशि की माता बहनों को 28 दिन यानी ये 30 अक्टूबर तक का समय स्वास्थ्य को लेकर सावधानी का संकेत नजर आ रहा है। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को लेकर थोड़ा सा सचेत रहना जरूरी है। चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरते। हार्मोनल विकार संबंधी समस्याओं में बहुत सतर्कता बरतनी पड़ेगी। क्या उपाय करें? हर रोज लगातार लगातार 28 दिन हर रोज सुबह घर की पहली रोटी गाय को देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन में बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए शुक्र सप्तमेश और द्वादश होकर लगन भाव वृश्चिक राशि में केतु के साथ संचरण कर रहे हैं। लगन भाव में शुक्र और केतु के साथ संचरण वृश्चिक राशि वालों को प्रयासों को सफल बनाने में आपकी दूरदर्शिता अति सहायक साबित होगी। कार्य व्यवसाय में वरिष्ठों का मार्गदर्शन मिलेगा। जो लोग कला है, डांस है, म्यूजिक है, पेंटिंग है, एक्टिंग है, विज्ञापन का क्षेत्र या पत्रकारिता, इंटीरियर डेकोरेटर क्षेत्र में काम कर रहे हैं या उनका बिजनेस है, उन्हें अच्छी सफलता मिलेगी। अपने व्यवहार में मर्यादाओं का पालन सफलता की सीढ़ियों में चढ़ने में सहायक सिद्ध होगा। नौकरी के क्षेत्र में आपकी पसंद वो क्षमता के अनुरूप वातावरण बनेगा। अच्छा वातावरण मिलने के कारण कार्य क्षेत्र में गति आएगी। मनोनुकूल धन लाभ की प्राप्ति होगी। कम्युनिकेशन स्किल से जुड़े हुए लोगों के लिए ये सुनहरा समय होगा। जीवन साथी और पार्टनर के साथ अच्छी निभेगी। क्या उपाय करें? हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत तांबे के लोटे में जल और गंगा जल चीनी डालकर सूर्य को अर्घ दीजिए। और बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वाले वालों के लिए शुक्र षष्ठेश और एकादश से होकर द्वादश भाव वृश्चिक राशि केतु के, के साथ संचरण करें और बारहवें भाव में केतु और शुक्र का संचरण धन राशि वालों के लिए अच्छे अवसरों की प्राप्ति का संकेत दे रहा है। लाभ उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। एक से अधिक धन स्रोतों में वृद्धि होगी। नई योजना को अभी क्रियान्वित न करें तो अच्छा रहे। कोई नई कार्य अभी शुरू नहीं करें। कार्यस्थल पर आपकी स्थिति मजबूत होगी। आशाओं के अनुरूप धन लाभ की प्राप्ति होने से मानसिक तनाव में कमी आएगी। व्यवसाय के दृष्टिकोण से समय मेहनत से सफलता का पूर्ण संकेत दे रहा है। आय के साधनों में विस्तार होगा, रोके हुए काम बनेंगे। कारोबार में पूंजी निवेश लाभ देगा। नवीन योजनाएं फलीभूत होगी, लेकिन बहुत जरूरी है जो नवीन योजना जो पहले शुरू हो गई, लेकिन इस समय कोई नया कार्य करना सावधानी जरूरी है और सलाह लेकर काम करना जरूरी। नौकरी संबंधी परेशानी से छुटकारा मिलेगा। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण समय ठीक रहेगा और पारिवारिक सदस्यों के साथ तालमेल अच्छा रहेगा। जीवन साथी के रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी। नई सामाजिक संबंधों में बढ़ोतरी होगी। आपसी रिश्ते मजबूत होंगे और रिश्तों में विश्वास बढ़ेगा। कोर्ट कचहरी के मसले हल होंगे और विरोधी शांत होंगे। लगातार सात दिन, लगातार सात दिन किसी भी मंदिर में, जहाँ माँ भगवती की श्री वगैरह यानी माई के मंदिर में लगातार सात दिन पीले पुष्प अर्पित करना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों के लिए शुक्र पंचमेश और दसमेश होकर ग्यारहवें भाव वृश्चिक राशि में केतु के साथ संचरण करें। ग्यारहवें भाव में शुक्र केतु की युति मकर राशि वालों के लिए ये समय बहुत सी समस्याओं का समाधान मिलेगा। कामकाज, नौकरी, व्यवसाय में आ रही समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। महत्वपूर्ण कार्यों की सफलता की वजह से आर्थिक स्रोतों में वृद्धि होगी। इस दौरान मेहनत, परिश्रम और संघर्ष का परिणाम अच्छा मिलेगा। हाँ, थोड़ा सा चतुराई का प्रयोग जरूर करना पड़ेगा, दिमाग से खेलना पड़ेगा। जो लोग, क्योंकि दिल वाले लोगों के साथ लोग दिमाग वाले लोग खेलते, आप दिल से काम करते हैं तो इस समय थोड़ा सा दिमाग से काम करेंगे तो और अच्छा रहेगा।
कार्य क्षेत्र में आय स्रोतों में वृद्धि और अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। आपकी इन, इनकम है वो इंक्रीज होगी। कार्य क्षेत्र में, कामकाज में, व्यवसाय में, रोजगार में सफलता के पूरे अवसर नजर आ रहे हैं। कोई नया कार्य भी शुरू हो सकता है। आर्थिक बोझ में कमी आएगी। मानसिक तनाव से छुटकारा मिलेगा। जनसंपर्क का पूरा लाभ मिलेगा। हाँ, एक बात का ध्यान देना होगा, किसी प्रकार लालच और प्रलोभन से दूर रहना होगा। प्रलोभन और लालच नुकसान का संकेत दे रहा है। निर्णय ऐसे करने होंगे जिसमें रिस्क फैक्टर कम हो। ये 28 दिन रिस्क के हिसाब से अच्छे नहीं है। खनन, जमीन जायदाद, प्रॉपर्टी, मीडिया, डिजाइनिंग का क्षेत्र, मनोरंजन का क्षेत्र, फैशन का क्षेत्र अच्छी सफलता का संकेत दे रहा है। इस क्षेत्र में आमदनी में वृद्धि होगी, परंतु पारिवारिक सदस्यों का सहयोग नहीं मिल पाएगा। घर में हर तरफ विरोधाभास की स्थिति बनी रहेगी। व्यवहार की शालीनता बनाए रखना कठिन होगा, थोड़ा धैर्य से काम करिएगा। क्या करें, शनिवार के दिन श्रद्धानुसार साबुत उड़द गाय को अपने हाथ से खिलाई या किसी विधवा स्त्री को दान में दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। नमूना बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए शुक्र चतुर्थेश और नवमेश होकर दसम भाव वृश्चिक राशि में केतु के साथ संचरण कर रहे हैं। दसम भाव में शुक्र केतु का संचरण कुंभ राशि वालों के लिए आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, साहस और पराक्रम बढ़ेगा, अपने आप को कार्य के प्रति ऊर्जावान महसूस करेंगे, कार्य क्षेत्र में बेहतर परफॉर्म करने का सुअवसर प्राप्त होगा और भाग्य आपके पक्ष में करने पिछले कई दिनों से रुके हुए सभी कार्य में गति का संकेत नजर आ रहा है। सुख के साधनों में वृद्धि होगी, माता का पूर्ण आशीर्वाद मिलेगा, ससुराल पक्ष से भी अच्छे लाभ की संभावना नजर आ रही। जमीन जायदाद संबंधी कारोबार में लाभ होगा, चल अचल संपत्ति में पूंजी निवेश करना लाभदायी रहेगा। यदि आप नौकरी में है तो वरिष्ठ अधिकारियों का सहयोग अच्छा मिलेगा, अपने कार्य व्यवसाय के प्रति लगाव बढ़ेगा और उनका लाभ मिलेगा। बस अपने स्वभाव में शालीनता बना के रखें। आवेश और आक्रोश दिखाने का से परिणाम नुकसानदायक हो सकते हैं, इसलिए आवेश और आक्रोश से बचे। पारिवारिक सदस्यों के साथ बैठने का अवसर मिलेगा और पारिवारिक एकता बनी रहेगी। पारिवारिक सदस्यों का मनोनुकूल सहयोग प्राप्त होगा। यदि आपने समझौतावादी नीति अपनाई और जीवन साथी के प्रति समर्पित भाव से रहने का प्रयास किया तो बहुत अच्छा समय है। हाँ, जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर इस समय थोड़ा सा सावधानी का संकेत नजर आ रहा है। क्या करें, श्रद्धानुसार लकड़ी का कच्चा कोयला गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को दान में दीजिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों के लिए शुक्र तीसरे और अष्टम में होकर नवम भाव वृश्चिक राशि केतु के साथ संचरण कर रहे हैं। नवम भाव में शुक्र केतु का ये संचरण मीन राशि वालों के लिए व्यवसायिक दृष्टिकोण से समय मध्यम फलदायी। नवीन योजनाओं में मेहनत से सफलता मिलेगी। कोई रुका हुआ कार्य दोबारा शुरू हो सकता है, जो उत्साह बना रहेगा, जिसके कारण हर परेशानी से बाहर निकलने में सफलता मिलेगी। नौकरी में है तो आपको कार्य क्षेत्र में परेशानी छुटकारा मिलेगा। कार्य क्षेत्र में मनोनुकूल वातावरण मिलने से मन में स्थिरता रहेगी। पारिवारिक दिक्कतों से दो चार होना पड़ सकता है। आपके स्वभाव में निराशा का समावेश नहीं हो, इस बात का ध्यान होगा। निराशा से घर का वातावरण बोझिल होगा। जीवन साथी से वैचारिक मतभेद मन में परेशानी पैदा करेंगे, इससे दूर रहना बहुत जरूरी। और स्वास्थ्य के मोर्चे पर भी आपको थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा। क्या उपाय करें? प्रतिदिन रोटी में चने की दाल और गुड़ रखकर गाय को देना बड़ा शुभ रहेगा। हर रोज प्रातःकाल रोटी पर थोड़ा सा चने की दाल रख दीजिए, थोड़ा सा गुड़ रख दीजिए और गाय को अपने हाथ से खिला दीजिएगा। ये अद्भुत उपाय है। ये 28 दिन शुक्र के हैं और क्या 12 राशियों पर प्रभाव पड़ेगा वो मैंने आप विचार आपके सामने रखे। मेरा निवेदन है ये मेरे विचार है, लादने का स्वभाव मेरा नहीं है। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। हाँ, अक्टूबर माह का राशिफल 12 के 12 राशियों को अक्टूबर का महीना कैसा रहेगा ये आपको Gurumantra With Daati Maharaj के यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा, जरूर देखें। बहुत से उपाय हैं जो आपको लाभ देंगे। पुनः मेरा निवेदन कि कोई भूल हो गई तो क्षमा प्रार्थी हूँ। शनि भगवान आपकी रक्षा करें, आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। यही शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम शम शनिश्चराय नमः। नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि shanidham गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है। साथियों, मेरा राज सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने shanidham गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि shanidham गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ shanidham गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।